बच्चों को अक्सर मैक्रोनी पास्ता बहुत ही पसंद होता है, तो क्यों ना आज बच्चों के लिए मैक्रोनी पास्ता बनाया जाए, वो भी वेजिटेबल के साथ। हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू, स्वागत है आपका Apna Food Taste में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए लिया है मैंने मैक्रोनी 200 ग्राम, आप कोई सी भी मैक्रोनी का यूज़ कर सकते हैं। और वेजिटेबल में लिया है मैंने शिमला मिर्च एक बड़ा, थोड़ा सा पत्ता गोभी, एक गाजर, लिया है दो बारीक कटे हुए प्याज, चॉप किए हुए टमाटर, एक हरी मिर्च,
लहसुन तीन से चार कलियाँ, एक चम्मच नमक, एक चम्मच kashmiri lal mirch और वेजिटेबल ऑयल।
Macaroni बॉईल करने के लिए एक पतीला चढ़ा दिया है और इसमें हम डालेंगे तीन छोटे ग्लास पानी। और एक उबाल आने तक का वेट करेंगे। और अब इसमें डालेंगे एक चौथाई टेबलस्पून नमक, एक चम्मच तेल और डालेंगे उबालने के लिए इसमें हम मैक्रोनी। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें जो अपनी मैक्रोनी है 10 से 12 मिनट के लिए उबालनी है और बीच-बीच में हमें चलाते रहना है ताकि जो हमारी जो मैक्रोनी है वो तले पे ना लगे। हमारी मैक्रोनी पक चुकी है, हम इसे एक चम्मच से चेक कर लेते हैं। देखिए मैक्रोनी ईज़िली कट रही है। इसे पानी ड्रेन करके निकाल लेंगे। कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें डालेंगे हम कुकिंग ऑयल तीन से चार चम्मच। और ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और इसमें डालेंगे हम प्याज बारीक कटे हुए। हमें एक से दो मिनट के लिए पकाना है, ज़्यादा हमें इसे गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। और अब डालेंगे बारीक कटे हुए लहसुन और साथ में डालेंगे हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अगर आप तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ में डालेंगे एक टेबलस्पून नमक और एक चम्मच kashmiri lal mirch। मैंने kashmiri lal mirch इसलिए लिया है क्योंकि बच्चों को अक्सर तीखा खाना पसंद नहीं होता है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो से चार मिनट के लिए।
दो मिनट के टमाटर को हम कवर करके पकाएंगे। ढक्कन हटा के फिर मिक्स कर लेंगे। हमारे टमाटर भी पक चुके हैं और अब इसमें डालेंगे हम कट किए हुए वेजिटेबल्स, इसमें गाजर और साथ में डालेंगे शिमला मिर्च। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। हमें ज़्यादा नहीं, ओवर कुक नहीं करना है, सिर्फ क्रंचीनेस तक ही हमें पकाना है।
वेजिटेबल में आप अपने हिसाब से वेजिटेबल डाल सकते हैं, जो आपको वेजिटेबल पसंद हो।
अब हम इसमें डालेंगे बारीक चॉप किया हुआ पत्ता गोभी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और एक से दो मिनट के हम कवर करके पकाएंगे। ढक्कन हटाएंगे और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। हमारे वेजिटेबल अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और कुक हो चुके हैं जितना हमें चाहिए था। और अब हम इसमें डालेंगे बॉईल की हुई मैक्रोनी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसी तरीके से हमें एक से दो मिनट के लिए मैक्रोनी चलाते रहना है, मिक्स करना है। हमारी मैक्रोनी मिक्स हो चुकी है और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच tomato ketchup और इसे भी मिक्स कर लेंगे। हमारी मैक्रोनी बन के तैयार है। गैस कर देंगे ऑफ और इसमें डालेंगे धनिया। हम अपनी मैक्रोनी को अब निकालेंगे एक प्लेट में,
जो कि दिखने में लग रही है बहुत ही अच्छी और डिलीशियस।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।